ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे।
आज इस वीडियो में मैं आपको उस चमत्कारी बीज मंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ, जिसको प्रबल इच्छा शक्ति और पूरे आत्मविश्वास के साथ बोलने से सब कुछ संभव हो जाता है। इस बीज मंत्र में असंभव को भी संभव करने की शक्ति है और कठिन से कठिन मनोकामना या मन में बसी इच्छा या मनोरथ की पूर्ति करने की क्षमता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि यह एक सिर्फ तीन शब्दों का सरल मंत्र होने के कारण इसका जाप करना बहुत ही आसान है। इसलिए कोई भी भक्त इसे बोलकर प्रचंड लाभ पा सकता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। इस बीज मंत्र को किसी भी उद्देश्य या हेतु की पूर्ति या किसी भी काम या कार्य में सफलता पाने के लिए या किसी भी पीड़ा या परेशानी से मुक्ति पाने के लिए बोला जा सकता है। इस बीज मंत्र में ह्रीम इस महाशक्तिशाली जगत माता भुवनेश्वरी का बीज मंत्र, जिसे माया बीज मंत्र भी कहते हैं, उसका प्रयोग किया गया है। यह हर चीज संभव करने वाला बीज मंत्र है, जिसे बहुत सारे मंत्रों की शक्ति और असर बढ़ाने के लिए उन मंत्रों में समाविष्ट किया जाता है। इस मंत्र का प्रयोग करने का तरीका इस प्रकार से है। हालांकि हर चीज़ में सफलता पाने के लिए या भाग्य खोलने के लिए आप इस मंत्र का लगातार जाप कर सकते हो, लेकिन अगर आप किसी भी विशिष्ट हेतु या उद्देश्य या मनोकामना की पूर्ति करना चाहते हो या अगर आप किसी भी काम या कार्य में सफलता चाहते हो या अगर आप किसी भी रोग या शत्रु के पीड़ा को ख़त्म करना चाहते हो तो आप इस विशिष्ट उद्देश्य के लिए इस मंत्र का लाभ ले सकते हो।
उदाहरण के तौर पर अगर आपके पास धन की कमी है और आप धन पाना चाहते हो तो मंत्र को बोलने के पहले आप एक पल आपके धन पाने की इच्छा के बारे में सोचकर इस मंत्र का शांत चित्त से बैठकर लगभग पाँच मिनट वाचिक जाप कर सकते हो। या अगर आप किसी भी रोग या शत्रु के पीड़ा से मुक्ति पाना चाहते हो तो एक पल उस शत्रु को याद करें या उस रोग के बारे में सोचकर फिर मंत्र का जाप करें। इस मंत्र को आप अपनी आकर्षण या वशीकरण शक्ति तीव्र करने के लिए किसी भी मनचाहे व्यक्ति को वश में करने के लिए उस हेतु के बारे में स्मरण करने के बाद बोल सकते हो। अगर आप चाहो तो इस मंत्र को आप चुने हुए उद्देश्य को पूरा करने के लिए कुछ पूर्व निर्धारित दिनों के लिए बोल सकते हो, जैसे कि तीस दिन, चालीस दिन इत्यादि। मंत्र बोलने के लिए किसी भी प्रकार की विशिष्ट पूजा विधि, दिशा, आसन, माला इत्यादि के बंधन नहीं है। मैं आपको फिर से बता रही हूँ, यह सब कुछ संभव करने वाला बीज मंत्र है। इसीलिए इसे प्रबल इच्छा शक्ति और पूरे आत्मविश्वास के साथ बोले, आपको शत प्रतिशत इस मंत्र से लाभ ही लाभ होगा। अब मैं आपको मंत्र सुनाने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है।
ॐ ह्रीं नमः। ॐ ह्रीं नमः। ॐ ह्रीं नमः।
अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।